आप सभी को दीपावली की शुभकामनाएँ। दीपावली पूजा के बाद प्रसाद, सुहाग की सामग्री, रुपया और संपूर्ण सामग्री कब कैसे हटानी है, धनिया इत्यादि समर्पित किया है तो उसका क्या करें, पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको प्राप्त होगी। तो संपूर्ण रूप से वीडियो में बने रहिए। जितना पूजा करना आवश्यक है उतना ही सामग्री को विसर्जित करना, सही स्थान पर रखना भी आवश्यक है। आप सभी को आवश्यक रूप से माता लक्ष्मी का विधि विधान से पूजन करने के बाद एक चीज़ सबसे पहले उठा ली लेनी चाहिए, वह है प्रसाद। आप सभी जानते होंगे भगवान जी को चढ़ाया हुआ प्रसाद शास्त्रों में कहा जाता है, अगर उसे एक दो घंटे के भीतर रात्रि में ही न उठाया जाए तो नकारात्मक ऊर्जा उस प्रसाद पर अपना घर करने लग जाती हैं। ऐसी स्थिति में प्रसाद आप सभी को मिठाई हो, कुछ खीर का भोग लगा रखा हो या कुछ अन्य वस्तु हो, उन्हें आप सभी को तत्काल एक सवा घंटे के भीतर ही उठा लेना चाहिए। सभी को लक्ष्मी पूजा का महाप्रसाद वितरित करना चाहिए। घर में सभी सदस्यों को इस प्रसाद को ग्रहण करना चाहिए और बचा हुआ खाने में भी मिला देना चाहिए। बहुत शुभ और फल देने वाला होता है। तत्पश्चात आप सभी को आवश्यक रूप से सुबह के समय, ठीक है, सुबह के समय आप सभी को दूसरे दिन यह पूजा की सामग्री को हटाना चाहिए। इसे हटाने का भी एक विधान कहा गया है, यह नहीं कि पकड़ा और उठा दिया, इसे नियमबद्ध तरीके से हटाया जाता है। सुबह आप सभी पूर्ण रूप से स्नान करें। स्नान से फ्री हो जाने के बाद जब आप नियमित पूजा करते हैं तब इस जो है चौकी को हटाएं। चौकी हटाने के बाद भी आप सभी प्रयत्न करें, साक्षात माँ लक्ष्मी वहाँ पर विराजमान थी तो वहाँ पर एक स्वास्तिक अंत में बनाएं और एक दीपक रखें, ठीक है, इस बात का ध्यान रखें। अब आप सभी जब भी चौकी विसर्जित करें, अपने कुल देवी देवता, अपने पितृ इष्ट और सभी माँ लक्ष्मी और सभी देवी देवताओं से प्रार्थना करें कि हे माँ लक्ष्मी, बड़ी पूजा में आप सम्मिलित हुई, आप साक्षात वास करी इस स्थान पर, अब आपको अपने मंदिर पर विराजमान कर रहे हैं, कृपया वहाँ पर अपना स्थान जो है निश्चित करें और हमारे जीवन में सदा सर्वदा अपना आशीर्वाद दें। भूल चूक जो हुई हो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। ऐसा कहते हुए आप सभी को सबसे पहले तीन ताली बजा लेनी चाहिए, चौकी को हल्का सा हिला लेना चाहिए और सबसे पहले हमेशा कलश को जो है उस स्थान से हटाना शास्त्र विधान कहता है। आप सभी को कलश में रखा हुआ श्रीफल, अगर आपके यहाँ ऐसा रिवाज है कि इसे प्रसाद के रूप में कर लिया जाता है, खा लिया जाता है, तो आप सभी इसे प्रसाद के रूप में खा सकते हैं। नहीं तो ज़्यादा उत्तम रहेगा कि आप इसे फोड़ते न हुए अपने घर के जो तिजोरी होता है वहाँ लाल कपड़े में बांध कर रखते हैं तो अत्यधिक शुभ माना जाता है। साक्षात माँ लक्ष्मी का यह स्वरूप है। ऐसी स्थिति में यह कार्य ज़्यादा आपको फल देने वाला होगा। तत्पश्चात आप सभी ने यह कार्य कर लिया। उसके बाद जो कलश के अंदर रखा हुआ जल है उसे पूरे घर में छिड़काव करें और जो उसके मौली अर्थात उसके ऊपर जो आपको जो पान या अशोक के पत्ते रखे हैं उसे घर में बंधनवार इत्यादि बनाकर रख दीजिए। और साथ ही आप दोबारा भी तांबे का कलश काम में ले सकते हैं। अक्षत इत्यादि आपने रख रखे हैं आसन इत्यादि के लिए तो वह चिड़िया कबूतर को डाल सकते हैं। अगर साफ स्वच्छ है तो घर पर ही रख दे तो ज़्यादा शुभ फल देने वाला इसे माना जाएगा, क्योंकि माता लक्ष्मी की कोई भी वस्तु घर के बाहर डालना शुभ नहीं होता। यह जो है अपने घर पर ही रखना, अपने इस्तेमाल में काम लेना माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद के रूप में जाना जाता है। कलश के अंदर चीज़ें जो डाली गई हैं ना, जिसमें आप सभी ने रुपया हल्दी की गांठ रख रखी है, उसे अपने घर की तिजोरी में लाल कपड़े में बांध कर रख दें। धनिया या सप्तधान्य आपने अगर माता लक्ष्मी को समर्पित कर रखा है तो अपने अनाज की जो जहाँ पर अनाज का भंडार रखा है वहाँ पर रख दे। थोड़ा सा धनिया के दाने अपनी रसोई में जो है मसाले में इत्यादि में प्रयोग आपको नहीं लेना है, बल्कि जो है एक विशेष पोटली में रख देना है। साथ ही थोड़ा सा तिजोरी में रखें और घर के गमले में इसे बो दें। बो देने के बाद जब यह बहुत सुंदर अवस्था में उगता है तो बहुत शुभ माना जाता है। इस तरह से आप सभी को यह कार्य करना है। तत्पश्चात आप सभी को आवश्यक रूप से जो सप्त अनाज इत्यादि हैं उसे खाने के प्रयोग में ले लें। जो पैसे आपने समर्पित कर रखे हैं ना माता रानी को, भगवान जी को, उसे घर पर जो गृह लक्ष्मी है उन्हें दे। घर के बाहर यह पैसे नहीं जाने चाहिए और घर की कुंवारी लड़की को भी दे सकते हैं, शुभ माना जाएगा। इसके साथ साथ आप सभी फूल माला पत्ती घर के बाहर किसी भी वस्तु को ना जाने दे। आप सभी घर पर ही कोई ऐसा स्थान है, लॉन इत्यादि है, खुला स्थान है, तो हल्का सा भू विसर्जन गड्ढे को खोद कर कर सकते हैं, शुभ माना जाएगा। नहीं तो घर के गमले में भी आप सभी रख सकते हैं। इन नियमों के तहत ही आप सभी विशेष पूजा आराधना को संपन्न करें। साथ ही माता रानी को चढ़ाई गई सुहाग की सामग्री आप अपने पास ही रखें, अपने रक्त संबंधियों को दें और स्वयं जो है इसे पहने। यह कोई भी वस्तु दान में नहीं जाती है। रुपया इत्यादि भी पंडित जी को अगर दान में दे रहे हैं तो अपने पास से दें, परंतु माँ लक्ष्मी को समर्पित की गई वस्तु स्वयं आप धारण करें, अपने पास रखें। फूल माला इत्यादि कोई भी चीज़ पैरों में ना आने पाए, घर के गमले में रखें। मिट्टी से उत्पन्न चीज़ें मिट्टी में ही समाहित हो जाती हैं तो शुभ माना जाता है। इस तरह से आप सभी को अगर माटी की मूर्ति प्रतिमा है तो घर के गमले में ही रख दें। अगर आप सभी कांसे की, तांबे की या फ्रेम इत्यादि की है, विग्रह स्वरूप है, तो दोबारा भी पूजा के काम में ले सकते हैं। वस्त्र, कपड़े इत्यादि भी घर पर ही कोई रक्त संबंधी, जैसे कि अपनी बहन है, अपनी जो मतलब अपनी बेटी है, कुंवारी लड़की, आप स्वयं जो है इसे काम में लें या माँ लक्ष्मी को दोबारा से भी आप सभी इसे कहने का अर्थ है वस्त्र इत्यादि उन्हें पहनाने के काम में ले सकते हैं। इस तरह से आप सभी को माँ लक्ष्मी में जो चढ़ी हुई सामग्री है सही सही विधि से पूजन करना है और सही विधि से विसर्जित करना है, तभी आपकी पूजा संपन्न होगी। वीडियो उचित उपयोगी रहा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कुछ पूछना हो तो पूछ लीजिएगा। जय माता दी दोस्तों।